Welcome guys, कैसे हैं? आशा है अच्छे होंगे। साथियों PHP में आज हम सीखेंगे अरे के diff और udiff function को। देखिए diff function के अंदर आठ अलग-अलग प्रकार के function होते हैं और ये सारे function क्या काम करते हैं, ये दो या दो से ज़्यादा अरे के बीच डिफरेंस निकालते हैं। ये डिफरेंस की का भी हो सकता है, वैल्यूज़ का भी हो सकता है। तो इन सभी का यूज हम किस प्रकार करेंगे ये जानेंगे प्रैक्टिकली इस वीडियो में, तो इसमें तक बने रहिएगा। नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मनोज कुमार और आप देख रहे हैं computer Gyan Guruji channel. तो चलिए सीख लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने दो एरे लिए हैं, कलर वन का और कलर टू का, और दोनों में कुछ हमारी सिमिलर वैल्यूज़ हैं और सिमिलर की हैं और कुछ हमारी डिफरेंट है। तो हमने यही डिफरेंस देखना है। तो हम एरे diff के जो भी function यूज़ करेंगे तो उनका काम ये समझ लो कि ये पहले एरे की की और वैल्यू निकाल के देगा, ना कि दूसरे एरे के। यानी कि डिफरेंस कहाँ पे है वो पहले एरे का ही दिखाएगा और एक नया एरे क्रिएट करके देगा। तो सबसे पहले हम लें एरे diff function को, तो उसके लिए हम एक नया एरे लेंगे। तो मैं यहाँ पे कर लेता हूँ एक नया एरे जिसका नाम दे देता हूँ मैं एन ए के नाम से, राइट। इसके अंदर मैं पास कराऊँ एरे diff function को। तो diff क्या काम करता है, ये सिर्फ वैल्यू को कंपेयर कराता है। यानी कि यहाँ पे रेड वैल्यू है, यहाँ पे इसके पास भी रेड है वैल्यू है ना। डिफरेंस कौन सी है, यहाँ पे देखो ग्रीन वैल्यू है, यहाँ भी ग्रीन वैल्यू है, लेकिन इसकी की अलग है, है ना। तो हम की को तो मैच नहीं करा रहे हैं, हम सिर्फ वैल्यू को मैच करा रहे हैं। यहाँ पे देखो ब्लू इधर नहीं मिल रही इसको, तो ब्लू डिफरेंस होगी, येलो यहाँ पे मिल रही है, येलो डिफरेंस होगी, और यहाँ पे पर्पल भी डिफरेंस है। तो ये पर्पल को नहीं लेगा, ये सिर्फ पहले एरे की वैल्यू को ही मैच कराएगा और उसी की हमको आउटपुट निकाल के देगा। तो यहाँ पे रिजल्ट हमारा ब्लू और येलो में आना चाहिए रहा है ना। तो यहाँ पे एरे diff function के अंदर कम से कम दो पैरामीटर पास होंगे, क्योंकि दो एरे है हमारे पास, तो कम से कम दो पैरामीटर। तीन एरे लेते हैं, तीन एरे में डिफरेंस निकालेंगे हम तो तीन पैरामीटर हो जाएंगे। तो यहाँ पे हम पहले तो देते हैं कलर वन को, कोमा डाल के हम यूज़ कर देंगे कलर टू को। दोनों वेरिएबल हमने यहाँ पे ले लिए और इसको मैंने पहले प्रिंट करा कर प्रिंट के अंदर मैं दे देता हूँ डॉलर एन ए को, राइट। सेव करा देते हैं और यहाँ पे आके हम चलते हैं array function के अंदर। इस फाइल को हम ओपन करेंगे, इसी में मैंने बनाया। तो देखो यहाँ पे कौन कौन सी दे रहा है, ब्लू और येलो, यही मैंने बताई थी, ब्लू और येलो, यही डिफरेंस वैल्यू है इसके अंदर। अब इसी स्थिति में यदि हमने दो से ज़्यादा एरे को कंपेयर कराना है तो देखो मैंने एक एरे और बना के रखा हुआ है, यहाँ से मैं इसका कमेंट हटा देता हूँ। ये है मैंने लिया है कलर थ्री और इसके अंदर भी कुछ वैल्यू ली है। अब हम इसका डिफरेंस निकालेंगे, तब हमको यहाँ पे तीन पैरामीटर देने होंगे, दो तो हमने पहले दे रखे हैं, तीसरा और ले लेते हैं। यहाँ पे मैं करता हूँ कलर, यहाँ पे हमने डॉलर नहीं लगाया, ये है कलर थ्री के नाम से, राइट। सेव करा देते हैं, इसको फिर से रिफ्रेश कराएंगे यहाँ पे कुछ मिस्टेक आई है हमारी, ये कह रहा है सिंटैक्स एरर दिखा रहा है, unexpected array dollar N A, इसको दिखा रहा है डॉलर एन ए को अनएक्सपेक्टेड। क्यों दिखा रहा है? क्योंकि यहाँ पे देखो जो हमने तीसरा वेरिएबल लिया है इसको हमने यहाँ पे क्लोज नहीं किया है। यहाँ पे हम सेमी कॉलन लगाएंगे, सेव कराते हैं और रिफ्रेश कराएंगे वापस से, तो देखो अब रिजल्ट दे रहा है ब्लू। तो इसमें डिफरेंस आ गई सिर्फ एक वैल्यू ब्लू जो इन दोनों एरे में एग्जिस्ट नहीं करती है ना। ब्लू देखो सिर्फ यहाँ पे है, इन दोनों में ब्लू वैल्यू नहीं है। और एक बात और, ये केस सेंसिटिव होता है। यहाँ पे देखो मैं मान लीजिए बाय the way ये जो ग्रीन लिखा हुआ है ना, इसको मैं कर देता हूँ स्मॉल जी। अब सेव करा देते हैं और रिफ्रेश कराएंगे हम वापस से यहाँ पे, तो देखो अब ये ग्रीन को भी दिखा रहा है क्योंकि ये दोनों अलग मान रहा है, इसलिए ये डिफरेंस आ गया दोनों के अंदर। तो ये ध्यान रहे ये केस सेंसिटिव होता है, राइट। वापस से इसको मैं कैपिटल करा लेता हूँ, सेव करा देंगे और इसको हम फिर से रिफ्रेश करा लेते हैं। इसके बाद दूसरा function है एरे diff और की के नाम से। इसी के अंदर मैं यहाँ पे अंडरस्कोर करके कर देता हूँ की, और फिलहाल इस एरे को मैं वापस से हटा देता हूँ, वापस कमेंट करा देते हैं और यहाँ से भी हटा देते हैं। अब ये function क्या काम करता है, देखो ओनली यदि हम अरे diff करते हैं तो मैंने बताया कि ये सिर्फ वैल्यू को कंपेयर कराता है, और एरे diff की ये कीज़ को कंपेयर कराता है, इसका वैल्यू से कोई संबंध नहीं है। यहाँ पे देखो जब उसने ग्रीन को नहीं दिखाया था क्योंकि ग्रीन हमारी डिफरेंट वैल्यू नहीं है, अब ये दिखा देगा बी और एफ दोनों को क्योंकि यहाँ पे की डिफरेंट है दोनों की, राइट। तो रिजल्ट हमारा ये ग्रीन भी आना चाहिए ना। सेव करा देते हैं इसको वापस से और इधर आके रिफ्रेश कराएंगे तो देखो यहाँ पे अब ग्रीन भी रिजल्ट आ गया। पहले ओनली ब्लू आ रहा था, अब हमारा ग्रीन भी यहाँ पे आ गया क्योंकि ग्रीन भी अलग हो गया, हमारा की अलग हो गई इसकी, राइट। और पहले क्या आ रहा था, एक येलो आ रहा था। येलो क्यों हट गया? क्योंकि येलो की की और पर्पल की की सेम है, ये डिफरेंट नहीं है, तो ये की को कंपेयर कराता है और जो डिफरेंट की होती है उसका रिजल्ट हमको देता है। तो यहाँ पे डिफरेंट की हमारी बी और सी हो गई, अब इसको वैल्यू से कोई फ़र्क नहीं है, राइट। इसके बाद तीसरा function होता है एरे diff एसोक, यानी कि ये एसोसिएटिव, इसका मतलब होता है एसोसिएटिव, और ये सिर्फ एसोसिएटिव अरे पे ही काम करता है। तो हमने जो ये अरे ले रखा है ये एक एसोसिएटिव अरे है। तो एरे diff और एरे diff की दोनों तरीके पे काम कर सकता है, एसोसिएट पे भी और इंडेक्स एरे पे भी। जबकि एरे diff एसोसिएट या एसोक बोले हम, ये सिर्फ एसोसिएटिव अरे पे ही काम करता है। ये दोनों को मैच कराता है, दोनों चीज़ों को कंपेयर करता है, की को भी और एरे को भी, दोनों ही यदि डिफरेंट है तभी हमको रिजल्ट निकाल के देता है। तो यहाँ पे मैं यूज़ करता हूँ एरे diff एसोक, सेव करा देते हैं और इसको अब हम रिफ्रेश कराते हैं यहाँ पे। तो देखो इसने रिजल्ट दिए तीन हमको, बी सी और डी। ये इसको भी मैच करा रहा है और वैल्यूज़ को भी मैच करा रहा है। तो यहाँ पे देखो इधर आराम से मैं खिसकाता हूँ थोड़ा सा, तो देखो बी हमारे पास डिफरेंस है, है ना, क्योंकि बी इस वाले अरे में नहीं है, इसने ग्रीन सही उठा लिया। दूसरा सी उठाया है, सी के अंदर देखो यहाँ पे ब्लू वैल्यू है, यहाँ पे सी है ही नहीं, तो इसने इसको भी ले लिया। तीसरा यहाँ पे लिया है डी, डी के अंदर यहाँ पे देखो येलो है और यहाँ पे डी के अंदर पर्पल है, है ना। तो यहाँ पे की तो सेम है लेकिन वैल्यू अलग अलग है, इसलिए इसने यहाँ पे येलो वाली वैल्यू डी की भी हमको रिटर्न करके दे दी। तो ये की और वैल्यू दोनों को ही कंपेयर कराता है। तो ये तीनों function थे कि हम यदि काम PHP से लेना चाहते हैं। इसके बाद पांच अलग अलग डिफरेंस function है, जैसे कि एरे diff यूएसओ। यूएसओ का क्या मतलब है? एसओ का मतलब तो एसोसिएटिव और यू का मतलब है यूजर डिफाइंड, यानी कि इसका मतलब होता है कि हम ये काम PHP की मदद से नहीं कर रहे हैं, हम अपना खुद का एक function बनाएंगे और उस function में इन दोनों को कंपेयर करने का कोड लिखेंगे। अब इसमें कम से कम तीन पैरामीटर देने ज़रूरी हैं। देखो दो पैरामीटर तो हमारे दो अरे हो गए और तीसरा पैरामीटर हमारा function होता है। तो यहाँ पे मैं करता हूँ, यहाँ पे यू और लगा देता हूँ इससे पहले, तो हमारा हो जाएगा एरे diff यूएसओ। और तीसरा पैरामीटर मैं यहाँ पे दे देता हूँ हमारा function, कि हम function किस नाम से ले रहे हैं। मान लीजिए हम यहाँ पे function ले लेते हैं कॉम के नाम से, या फिर कॉम्प ले लेते हैं सीधा। कॉम्प हमने function का नाम ले लिया, हम कंपेयर कर रहे हैं, राइट। तीन पैरामीटर हमारे पास हो गए। अब इसके लिए कॉम्प के लिए हम एक function डिफाइन करेंगे, उसके लिए ऊपर ही आ जाते हैं PHP के बाद ही यहाँ पे हम एक function ले लेते हैं। उसके लिए करते हैं हम function, और function का नाम हमने लिया है कॉम्प, राइट। इसके अंदर भी हम दो आर्गुमेंट देंगे। हमारे पास दो एरे हैं, एक तो है हमारे पास कलर वन के नाम से और दूसरा है हमारा कलर टू के नाम से। ये क्या प्रेस हो गया, C O L O R, colour two के नाम से, राइट। हमने यहाँ पे function बनाया और हमने इसके अंदर दो आर्गुमेंट दे दिए। यहाँ भी शायद ये डॉट लग गया है, कोमा लगेगा। अब जो भी हम यहाँ पे function के अंदर जो पैरामीटर देंगे उनकी वैल्यू हमारी इस function के अंदर स्टोर हो जाएगी, है ना, जो हमको यहाँ पे कंपेयर करा के उसका रिटर्न देगा। तो उसके लिए यहाँ पे एक स्टेटमेंट लिख लेते हैं। मैं यहाँ पे स्टेटमेंट लिख लेता हूँ कि यदि हमारा जो वेरिएबल है कलर वन ये इक्वल टू, तीन बार इक्वल करेंगे, किसके बराबर हो, ये हमारा कलर टू के बराबर, ठीक है। तब हमको क्या रिटर्न मिले, तब रिटर्न मिले यहाँ पे ज़ीरो।
यानी कि जब हमारा मान लीजिए एरे वन और एरे टू, यानी कि पहला हमारा एरे और दूसरा एरे इक्वल है। देखो एरे वन की की और वैल्यू जहाँ जहाँ एरे बी की की और वैल्यू से मैच करेगी, जहाँ भी मैच करेगी वहाँ वहाँ ये ज़ीरो रिटर्न देगा, क्योंकि हमने यहाँ पे इक्वल दिया है। और यदि एरे वन की वैल्यू बड़ी होती है तो वन, और यदि एरे वन की वैल्यू एरे टू की वैल्यू से छोटी होती है तो माइनस वन रिटर्न करेगा। तो उसके लिए हम यहाँ पे एक स्टेटमेंट और दे देते हैं। हम यहाँ पे करेंगे रिटर्न, भाई वरना क्या रिटर्न हो जाए हमारे पास, अगर बराबर है तो ज़ीरो, वरना रिटर्न हो जाए हमारा सेम टू सेम। उसी प्रकार से हम लेंगे कलर वन और कलर टू, इसको हम कर देंगे कि यदि ये ग्रेटर देन है, राइट, कलर वन यदि कलर टू से बड़ा है तब, तब क्या हो भाई, तब हमारा यहाँ पे आ जाए वन, कोलन लगाएंगे वरना आ जाए माइनस वन। अब इसको हम सेव करा देते हैं और यहाँ पे आके हम रिफ्रेश कराते हैं वापस से, तो यहाँ पे फिर से हमारे पास एरर आ गई, अनएक्सपेक्टेड हमारा कोलन की एरर आई है। इधर वापस से आते हैं और यहाँ पे देखो ज़ीरो के बाद यहाँ पे हम कोलन लगाएंगे, सेव कर देंगे वापस से हम और इसको करेंगे रिफ्रेश। तो देखो अब ये कह रहा है ग्रीन, ब्लू और येलो। अब यहाँ पे ये दोनों चीज़ों को लेके चल रहा है। यहाँ पे देखो ये ए रेड, ए रेड दोनों इक्वल हैं, ख़त्म हो गई, ज़ीरो हो गई। दूसरे के अंदर हमारी बी ग्रीन और ये एफ ग्रीन है, तो यहाँ पे की का डिफरेंस हो गया, ए की वैल्यू बड़ी हो गई, यह इसने यहाँ पे बी ग्रीन दे दिया। दूसरे आगे चलते हैं, यहाँ पे आ रहा है देखो सी ब्लू, यहाँ पे नहीं मैच कर रहा, यही बड़ी हो गई, सी ब्लू आ गई। फिर चलते हैं डी येलो और यहाँ पे डी पर्पल, तो यहाँ भी हमारे पास येलो पहले आ गई तो डी बड़ी है तो यहाँ पे डी येलो की इसने दे दी। अगला यूजर डिफाइंड function आता है, उसमें थोड़ा सा ही डिफरेंस है, काम सेम करेगा। उसमें क्या होगा, हमारा एरे diff यू एस ओ नहीं होगा, ये हमारा होगा एरे udiff और एस ओ। सेम काम करेगा एज it is, हमने कहीं पे कोई चेंज नहीं करना है, सिर्फ हमने ये लिखने का फ़र्क है। वो लिखा जाता है एरे diff यू एस ओ और ये लिखा जाएगा एरे udiff एस ओ। ठीक है, सिर्फ लिखने का फ़र्क है। सेव कराएंगे, रिफ्रेश कराएंगे, तब भी हमारे पास सेम रिजल्ट मिलने वाला है। नेक्स्ट होता है यूज़र डिफाइंड function के अंदर, वहाँ पे हम करेंगे एरे diff और इसको हम करेंगे एस ओ की बजाय यू की। ये क्या काम करता है आपको पता चल गया, अगर हमने यू की लगाई है तो ये सिर्फ की को मैच करेगा और जहां भी की मैच होगी उसको एक नए एरे के अंदर डाल देगा। इसमें function के अंदर कुछ चेंजमेंट नहीं होगा, बाकी सेम रहेगा। सेव करा देते हैं यहाँ पे, इसको रिफ्रेश करा लेते हैं। देखिए यहाँ पे अब रिजल्ट दे रहा है ग्रीन और ब्लू, क्योंकि ये सिर्फ यहाँ पे की को मैच करा रहा है। अब आप ये सोचोगे ये काम तो हम एरे diff की और एरे diff एसोक से भी कर सकते हैं। बिल्कुल कर सकते हैं, क्योंकि ज़्यादातर मैक्सिमम जो पहले हमने तीन function बताए थे वही यूज़ में आते हैं। यूजर डिफाइंड function बहुत कम यूज़ में आते हैं, एक ही जैसा काम होता है, वो PHP हमको करके देता है और यहाँ पे हम function लगा के खुद से करा रहे हैं। तो अब जब हमने एरे diff यू की को किया है तो हम एरे udiff को भी करके देख लेते हैं। यहाँ पे हम यू की को हटाते हैं और करते हैं udiff. अब आप इससे भी समझ गए होंगे कि ये केवल वैल्यू को कंपेयर कराएगा। यदि एरे diff यू की सिर्फ की को कंपेयर कराता है तो एरे udiff वैल्यू को कंपेयर कराएगा। बाकी इसमें हम कोई चेंजमेंट नहीं करेंगे, सेम function रहेगा। सेव करा देते हैं, रिफ्रेश करा लेंगे यहाँ पे। तो अब ये वैल्यू को हमारी कंपेयर करा रहा है, इसको अब की से कोई मतलब नहीं है। अब लास्ट function आता है, वो होता है एरे udiff और यू एस ओ। करते हैं यू एस ओ। ये कुछ थोड़ा सा डिफरेंस है। पहली बात तो ये सिर्फ एसोसिएटिव अरे पे काम करता है, इंडेक्स अरे पे काम नहीं करेगा। बाकी दूसरे हमारे इंडेक्स अरे पे भी काम करते हैं। इसकी खास बात यह है कि यदि हमने दो एरेज को कंपेयर कराना है और अलग-अलग की और वैल्यू से दोनों से कंपेयर कराना है, तब हम उसके लिए दो function बनाएंगे। दो function बनाने पड़ते हैं इसके लिए। एक function की को मैच करेगा और दूसरा function वैल्यू को मैच करेगा। तो इसमें कम से कम चार पैरामीटर आएंगे, क्योंकि दो function बनाएंगे तो एक पैरामीटर तो हमने यहाँ पे लगा दिया, दूसरा पैरामीटर और डाल देते हैं। यहाँ पे मैं करता हूँ दूसरा पैरामीटर कॉम्प टू के नाम से कर देते हैं, ये वैल्यू को मैच कराएगा, या फिर कॉम्प we हम डाल देते हैं तो पता रहेगा कि ये हमारा कॉम्प की है और ये हमारा कॉम्प वैल्यू है। अब function भी दो डिफाइन करेंगे, तब इसी function को मैं कॉपी करा लेता हूँ। क्यों? क्योंकि function में इसमें कोई चेंजमेंट नहीं आएगा। कॉपी कराएंगे, नीचे आके हम कर देते हैं पेस्ट। तो पहला function तो इसका काम करेगा, इसमें नाम भी चेंज कर देते हैं, ये है कॉम्प वी के नाम से। तो पहला function तो काम कर रहा है इसकी की को मैच कराने के लिए, और दूसरा function काम करेगा वैल्यू को मैच कराने के लिए। तो यहाँ पे क्या रिजल्ट आना चाहिए, यहाँ पे देखो की ए ए रेड रेड, रिजल्ट नहीं आएगा। दूसरा की बी ग्रीन एफ ग्रीन, तो यहाँ पे डिफरेंस आ गई वैल्यू। तो हमारा पहला तो ये आएगा हमारा रिटर्न आउटपुट। आगे और कोई रिटर्न आ सकता है, यहाँ पे सी है, इधर सी नहीं है, ब्लू ब्लू भी नहीं है, तो दूसरा रिजल्ट हमारा ये आ गया, ये भी डिफरेंट वैल्यू है। तीसरा ये आ सकता है डी येलो, यहाँ पे देखो डी की तो है लेकिन कलर येलो नहीं है, तो तीसरा ये भी आ जाएगा। तो क्या आ जाएगा यहाँ पे, ग्रीन ब्लू और येलो तीनों रिजल्ट आएंगे। सेव करा देते हैं, वापस से रिफ्रेश करा लेंगे इसको।
ग्रीन, ब्लू और येलो, राइट। तो इस प्रकार से काम करते हैं हमारे एरे के डिफरेंस function. आठ function थे, आठों मैंने आपको समझाए, उम्मीद आपको समझ में आ गए होंगे, राइट। आशा है वीडियो आपको जरूर अच्छा लगा होगा। इसी प्रकार अच्छी अच्छी वीडियो देखते रहने के लिए हमारे साथ बने रहे। हमारी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा हम दोस्तों में शेयर करें, हमें लाइक करें और यदि नए हैं आप हमारे चैनल पे तो हम सब्सक्राइब जरूर कर लें।